नमस्कार दोस्तों, apnatrader में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम एक और नई तरह की कैंडल के बात करने वाले हैं। Candlestick chart में जो कैंडल्स बनती हैं, तो आज जो कैंडल हम बात करने वाले हैं उस कैंडल का नाम है hammer. hammer का हिंदी में अर्थ होता है हथौड़ी। तो आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको इसका शेप जो है वो हथौड़ी जैसा दिखाई देगा, जैसे ऊपर लोहे का वो होता है और नीचे लकड़ी का डंडा होता है। तो आज हम hammer candlestick की बात करेंगे कि hammer candlestick क्या होता है। पहले पोर्शन में हम ये बात करेंगे। दूसरे पोर्शन में हम बात करेंगे कि ये चार्ट में कहाँ आता है। हुँ? मतलब चार्ट में ये हर जगह ये पैटर्न आएगा तो hammer नहीं, चार्ट में ये कहाँ आता है और उसके बाद उसका क्या अर्थ निकलता है। ये तीसरा पोर्शन है, उसका क्या अर्थ निकलता है आपकी ट्रेडिंग या investment में। अगर चार्ट में आपको ये दिखता है तो इसका मतलब क्या है और आप इसके ऊपर किस तरह का ट्रेड ले सकते हैं। तो ये तीन पोर्शन में हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहला पोर्शन। दोस्तों ये वीडियो एक प्लेलिस्ट का हिस्सा है जो आपके यहाँ टॉप राइट कॉर्नर में आ रही होगी। वहाँ मैंने सारी Candlesticks को डिस्कस किया है। तो अगर आप इस तरह की और Candlestick जैसे doji candlestick, Marubozu candlestick या, या जनरली Candlestick को समझते कैसे हैं वो आप डिस्कस करना चाहते हैं तो आप टॉप राइट में देख सकते हैं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो गाइस सब्सक्राइब कीजिए। तो hammer candlestick वो Candlestick होता है जिसमें ऊपर एक शॉर्ट बॉडी होती है। वो बॉडी जो है वो बियरिश भी हो सकती है और बुलिश भी हो सकती है। जैसे ये बियरिश है और ये बुलिश है, तो यहाँ पे ओपन हुआ है और फाइनली यहाँ पे क्लोज हुआ है। इसमें इधर यहाँ पे ओपन हुआ है और यहाँ पे क्लोज हुआ है। लेकिन इस, इस टाइम फ्रेम में, जो भी आपका टाइम फ्रेम है, टाइम फ्रेम आपका पाँच मिनट हो, दस मिनट हो, पंद्रह मिनट हो, एक मिनट हो, एक दिन हो, जो भी आपका टाइम फ्रेम है उस टाइम फ्रेम में प्राइस काफी नीचे गया है और यहाँ बंद हुआ है। जैसे यहाँ भी उस टाइम फ्रेम में काफी नीचे गया है और यहाँ बंद हुआ है। तो इस hammer की स्टोरी क्या है? तो अब hammer की थोड़ी स्टोरी देखते हैं। स्टोरी ये है कि प्राइस यहाँ पे खुला है, देखिए ये प्राइस खुला तो पहले बियर प्राइस को बहुत नीचे लेके चले गए, लेकिन इस पॉइंट पे एक्सट्रीम बाइंग अवेलेबल है। हम्म, एक्सट्रीम बाइंग अवेलेबल है, तो यहां से जो है वो बुल्स ने वापस प्राइस को ऊपर पुश कर दिया। तो ये स्टोरी है इसकी। तो इसलिए यहाँ पे एक्सट्रीम बाइंग है तो आप भी यहाँ पे बाय कर सकते हैं। तो ये एक स्ट्रॉन्ग लेवल बन जाता है आपका रिवर्सल के लिए। तो bearish reversal and it becomes bullish. तो इफेक्टिवली आपका ओपनिंग या क्लोजिंग प्राइस जो है वो दिन का हाईएस्ट प्राइस है, ऊपर कोई विक नहीं है इसमें, यहां इस तरह की कोई विक नहीं है।
तो ऊपर आपको एक बॉडी दिख रही है hammer की और नीचे जो है लॉन्ग विक है, इसे बोलते हैं hammer. ठीक है, अब ये चार्ट में कहाँ दिखती है और उसका क्या मतलब निकलता है? किसी भी चार्ट में अगर प्राइस आपका नीचे आ रहा है और उसके बाद आपको एक अचानक जो है hammer candle दिखाई देती है, वो किसी भी कलर की हो सकती है, जैसे इसके में आपको ग्रीन दिख रही है, वो रेड भी हो सकती है। अगर ये यहाँ पे रेड होती तो भी सेम चीज होती। तो किसी भी डाउन ट्रेंड में अगर जब आपको एक hammer candle बनती है तो वेरी हाई प्रोबेबिलिटी है कि इसके बाद ट्रेंड अप हो जाएगा। समझे? फिर से समझा देता हूं। अभी हम चार्ट पे भी देखेंगे इसको। कोई भी डाउन ट्रेंड चल रहा है, यानी जो है जो है पुरानी कैंडल्स में प्राइस नीचे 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 आता जा रहा है और फिर आपको एक hammer दिखाई देती है, इसके आगे कभी आपको पता नहीं है, तो ये वाला पोर्शन अभी आपको दिख नहीं रहा है, लेकिन अगर आपको डाउन ट्रेंड में hammer दिखी, वो किसी भी कलर की हो, ग्रीन की हो या रेड की हो, तो उसके बाद पॉसिबिलिटी ये है कि यहां से प्राइस रिवर्सल होगा। तो इसे बोलते हैं बुलिश रिवर्सल। ओके, तो नेगेटिव से hammer आया, पॉजिटिव प्राइस होगा। तो इसका आप यूज क्या कर सकते हैं? मान लीजिए अभी प्राइस नीचे नीचे आता जा रहा है, आप वो स्टॉक को बाय करना चाहते हैं, तो आप किस पॉइंट पे बाय करेंगे? तो अगर आप मान लीजिए यहां बाय करें तो there is a possibility कि it might go down. तो ये एक बाइंग सिग्नल है आपके लिए कि अगर प्राइस नीचे आ रहा है तो ये एक वो पॉइंट है जहां पे आप यहां से बाय करेंगे, प्राइस ऊपर जाएगा तो आपको प्रॉफिट मिलेगा। या फिर आपने शॉर्ट सेल किया हुआ है फ्यूचर्स में या ऑप्शंस में या डे ट्रेड में, अगर आपने शॉर्ट सेल किया हुआ है और आपको प्राइस नीचे जाने से प्रॉफिट हो रहा है, तो ये एक आपका शॉर्ट सेल में आपका एग्जिट पॉइंट बन जाता है, क्योंकि इसके बाद आपको पता है कि प्राइस फिर से ऊपर जाना शुरू होगा। तो अगर आपने ऑलरेडी शॉर्ट सेल किया हुआ है तो ये आपका एग्जिट पॉइंट बन जाता है, लेकिन अगर आप खरीदना चाहते हैं तो ये आपका बाय पॉइंट बन जाता है। ठीक है, तो ये हो गया चार्ट। अभी हम इसे देखते हैं प्रॉपर चार्ट में। तो हम देखिए ये आए हैं हम निफ्टी के चार्ट पे, तो यहां हम किसी पॉइंट पे, ओके, यहां देखिए आप ये सेंटर में आप देख सकते हैं कि यहां पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे प्राइस जो है वो नीचे आ रहा है और ये एक कैंडल जो है hammer candle बनी है, यानी छोटी सी बॉडी लंबी विक, और उसके बाद प्राइस मूवमेंट अप चला है। ठीक है, ऐसे ही आप और देख सकते हैं, जैसे जैसे ये एक और कैंडल है, अगर आप इसे देखें तो यहाँ से प्राइस नीचे आ रहा था, ये बना और फिर प्राइस ऊपर चला गया। इसी तरह से और अपन ढूंढ के रिवर्सल्स जो हैं वो देख सकते हैं। ओके, तो ये हमने दूसरा शेयर खोला है। यहाँ भी आप देख सकते हैं कि ये एक डे का ही है और पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे है। तो यहाँ पे भी आप अगर देखें तो ये देखिए कि ये एक तरह से डाउन ट्रेंड में है और यहाँ पे आपको जो है वो hammer बना है और उसके बाद अप ट्रेंड शुरू हो गया है। तो इस तरीके से ये देखिए, ये प्योर hammer नहीं है। जो भी Candlestick जो बनती हैं वो एकदम प्योर नहीं बनती हैं, मतलब उसमें पॉसिबिलिटी है कि कई बार छोटा सा यहाँ पे हो या थोड़ा सा इतना हो, तो थोड़ा बहुत ऊपर का विक भी हो सकता है। तो इस तरीके से आपका ट्रेंड रिवर्सल बताता है कि जब ट्रेंड डाउन ट्रेंड है और hammer बनता है तो उसके बाद अप ट्रेंड आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। ये बताता है हमारा hammer candlestick, और ये हमेशा आपके डाउन ट्रेंड के बॉटम में बनता है और उसके बाद अप ट्रेंड शुरू होता है। ये एक बुलिश सिग्नल है। तो अगर आपको बाय करना है तो आप इसे यहाँ ये पॉइंट है, अगर आपको बाय करना है तो ये पॉइंट है जहाँ से आप बाय कर सकते हैं। जैसे ये hammer है, इसी तरह का एक इन्वर्टेड hammer भी होता है। आप देखिए इस केस में भी जो है प्राइस यहाँ से यहाँ आ रहा था और इन्वर्टेड hammer फॉर्म हुआ और फिर प्राइस ऊपर जाना शुरू हो गया। ये मैं किसी दूसरे वीडियो में मैं कवर करूंगा, लेकिन जस्ट मैंने आपको बताने के लिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इन्वर्टेड hammer. तो यानी hammer उल्टा, इन्वर्टेड मतलब उल्टा। तो पहले hammer में ऊपर टॉप होता था, इसमें टॉप नीचे है। तो ये है इन्वर्टेड hammer, उसका भी मीनिंग। लेकिन ये उतना स्ट्रॉन्ग सिग्नल नहीं है जितना स्ट्रॉन्ग कि हमारा hammer आ, होता है। तो hammer सिंपल है, डाउन ट्रेंड में अगर मूवमेंट चल रहा है और आपको hammer दिखाई देता है तो वेरी हाई पॉसिबिलिटी, बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि उसके बाद मार्केट ऊपर चले। तो I hope guys बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आपको समझ में आया होगा। तो दैट्स इट गाइज. वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और इस तरह के और वीडियो देखने हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye and take care.